बात करने के लिए भी हमारे पास शब्द बूध कम पढ़ जाते हैं हम उनके विक्तित्व के बारे में बात करने के लिए उनकी कवीताओं किसे अनुमान लगा सकते हैं कि वो किस प्रकार के विक्तित्व के विक्तित है इसलिए मैं आज उनकी एक कवीता दोराना चाहूंगा जो कि आज के युवाओं, नोजवान, बड़े, बच्चे, बुड़े, सब के लिए एक प्रेरनागस दुदू कि बाधाएं आती हैं आएं, गिरे प्रले की घोर गटाएं पाउं के नीचे अंगारे, सिर पर बरसे यदी ज्वालाएं निच हाथों में हस्ते हस्ते, आग लगाकर जलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा हासे रूदन में, तूफानों में, अगर असंक्यक बलीदानों में, उद्यानों में, वीरानों में, अपमानों में, सम्मानों में, उन्नत मस्तग उबरा सीना, पीडाओं में पलना होगा, कदम मिला कर चलना होगा, कदम मिला कर चलना होगा उजियारे में अंदकार में, कलकहार में, बीचधार में, घोरगरीना में, पूत प्यार में, शनिगजीत में, दीरगहार में, जीवन के शत शत अकर्षक अर्मानों को ढलना होगा, कदम मिला कर चलना होगा कदम मिला कर चलना होगा समुक फैला अगर धैपत समुक फैला अगर धैपत प्रगती चिरंतन कैसा आईती अब सुसमित हर्शित कैसा अश्रमशलत असफल सफल समान मनुरत सब कुछ देकर कुछ ना मांगते पावस बन कर ढलना होगा कदम मिला कर चलना होगा कुछ कांटों से सज्जित जीवन कुछ कांटों से सज्जित जीवन प्रकर प्यार से वंचित यूवन नीरवता से मुकृत मदुबन परित अर्पित अपना तन्मन जीवन को शत शत आहुती में जलना होगा गलना होगा कदम मिलाकर चलना होगा बाधाय आती है आए गिरे प्रले की घोर गटाए पावं के नीचे अंगारे सिर्पर बर्से यदी जवालाए नीज हाथों में हस्ते हस्ते आग लगाकर चलना होगा कदम मिलाकर चलना होगा कदम मिला कर चन्ना हूँ